Dosto, इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि भिन्नों को दशमलव संख्या में कैसे बदलें। तो यहाँ पे मैंने तीन प्रश्न लिए हुए हैं, हम लोग इन तीनों भिन्नों को दशमलव संख्या में बदलेंगे। जैसे पिछले वीडियो में हमने सीखा था कि दशमलव संख्या को भिन्नों में कैसे बदलें, लेकिन यहाँ पे उसका उल्टा है। तो इस तरह के सवाल को हल करना आपको आना चाहिए, क्योंकि आगे मुझे एक वीडियो बनाना है जिसमें मैं ये सिखाऊंगा कि दशमलव संख्या का दशमलव संख्या में कैसे भाग दें, तो वहाँ पे इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो इसीलिए इसे समझना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप इसे नहीं समझते हैं तो जो दशमलव वाला भाग होता है उसे आप अच्छे से नहीं समझ सकते हैं, ठीक है। तो इसमें पहला और दूसरा ये दोनों सवाल तो लगभग सिंपल ही है, पर ये तीसरा सवाल जो है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इसको आप लोग ज़रूर देखिएगा, क्योंकि अगर हम यहाँ पे आठ से पंद्रह में भाग दें तो ये कभी कटता ही नहीं है, ठीक है। तो इसे आपको ज़रूर समझना है। तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं दो सौ चौंतीस बटे पाँच, ठीक है। तो बटा का मतलब भाग होता है और जो नीचे होता है उससे हम लोग भाग देते हैं ऊपर वाले में। तो सबसे पहले आप इस तरह से बना लीजिए, इस तरह से, ठीक है। अब ये यहाँ पर लिख दीजिए पाँच, यहाँ पर ऊपर वाले यहाँ पे बीच में लिख दीजिए, तो ये हो जाएगा दो सौ चौंतीस, ठीक है। अब इसके बाद जैसे संख्याओं का भाग दिया जाता है वैसे इसमें भाग दे दीजिए। तो यहाँ पे सबसे पहले पहला अंक लेते हैं, तो पहला अंक दो जो है इससे छोटा है, पाँच से छोटा दो है कि नहीं, तो भाग तो जाएगा नहीं, तो अब हम दोनों ले लेते हैं। तो अब ये बड़ा हो गया, पाँच से बड़ा तेईस होता है कि नहीं। अब पाँच का पहाड़ा पढ़िए कि ऐसा पढ़िए कि तेईस से कम ही संख्या आए, इससे अधिक नहीं होना चाहिए। तो देखिए पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौक बीस, पाँच पचे पच्चीस, तो पाँच बार में पच्चीस आ जा रहा है। हमें चाहिए कितना, तेईस से कम चाहिए, तो पाँच चौक बीस, यानी कि चार बार हम लोग पढ़ेंगे पहाड़ा, तो पाँच चौक बीस हो गया। अब हम लोग घटा लेते हैं, तो तेईस में से तेईस में से बीस घटा तीन आएगा ना, या फिर ऐसे घटा लीजिए, तीन में से जीरो घटा तीन, और ये घटेगा तो ख़त्म हो जाएगा कट के। अब देखिए यहाँ पे ये तीन आया है, तो तीन जो है पाँच से छोटा है तो भाग तो जाएगा नहीं, तो हम लोग अगला पद उतार लेते हैं। तो इसको उतार लिया हमने चार। अब ये देखिए चौंतीस है तो चौंतीस पाँच से बड़ा हो गया, अब भाग चला जाएगा, तो भाग देकर देखते हैं तो पहाड़ा पड़े कि इससे छोटा है कोई अंक, तो पाँच छः का तीस, पाँच सत्ते पैंतीस, सात बार में पैंतीस आ जा रहा है जो कि बड़ा है, तो छः बार पढ़ेंगे पाँच छक्का तीस, इतना हो गया। अब फिर से घटा लेते हैं, तो चार में से जीरो घटा चार आ गया, तीन में से तीन घटेगा तो ये कट जाएगा। तो अब देखिए यहाँ पे अब ये चार जो है पाँच से छोटा है, तो इसके बाद तो भाग जाएगी नहीं, तो जब इसके बाद भाग नहीं जाता है तभी हम लोग दशमलव लगाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम लोग दशमलव लगा लेते हैं, तो यहाँ पे हम लोग जैसे ही दशमलव लगाएंगे यहाँ पे जीरो उतर जाएगा।
चूँकि चार के बाद कोई अंक नहीं है तो हम लोग यहाँ पे दशमलव लगाने के बाद यहाँ पे जीरो उतरेगा, ठीक है। अगर कोई अंक रहता तो वही वाला हम लोग यहाँ पे उतार लेते हैं, तब ये दशमलव लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो यहाँ पे चालीस आ गया। अब चालीस किससे कटता है, आठ से कट जाएगा, पाँच बटे चालीस। अब ये घटाएंगे तो ये जीरो आ जाएगा, ठीक है। यानी कि पाँच से दो सौ चौंतीस में भाग देने पर ये कुछ इतना आता है, यानी कि इसका आंसर कितना हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा छियालीस दशमलव आठ, छियालीस दशमलव आठ। अब चलिए दूसरा सवाल हल करते हैं। तो दूसरा सवाल क्या है, बारह से आपको पाँच सौ पच्चीस में भाग देना है, तो इसको ऐसे लिख लीजिए, बारह से भाग देना है पाँच सौ पच्चीस में, तो ऐसे हमने लिख लिया। अब सबसे पहले अंदर का पहला पद लेते हैं, पहला अंक लेते हैं, तो पाँच जो है बारह से छोटा है तो दोनों अंक लेना पड़ेगा। अब बारह का पढ़ा पढ़िए तो बारह कम बारह, बारह दूना चौबीस, बारह तीन छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, बारह पच्चीस साठ, तो पाँच बार में साठ आ जा रहा है, यानी कि बड़ा आ जा रहा है, तो हम लोग बारह चौक अड़तालीस, चार ही बार पाड़ा पड़ेंगे तो ये हो गया अड़तालीस। अब घटा लेते हैं तो बारह यहाँ से दो में से आठ घटेगा नहीं तो यहाँ से हासिल ले लेते हैं, तो बारह में से आठ घटा चार आ जाएगा, यहाँ पे चार में से चार घटा जीरो। तो अब अगला पद उतार लेते हैं क्योंकि चार बारह से छोटा है तो ये हो गया पैंतालीस। फिर से पढ़ा पढ़िए तो बारह चौक अड़तालीस, तो यहाँ पे अड़तालीस अधिक हो जा रहा है, इससे तीन बार जाएगा, बारह बारह यहाँ छत्तीस हो गया। अब घटा लेते हैं तो पाँच में से छः घटेगा नहीं तो यहाँ से एक हासिल ले लेते हैं, तो पंद्रह में से छः घटा नौ आ गया। अब देखिए अब नौ आ गया तो नौ बारह से छोटा है, अगर इसके आगे अंक दिया रहता तो उसको उतार लेते, लेकिन अंक नहीं दिया तो हम यहाँ पे दशमलव लगाएंगे और दशमलव यहाँ पे लगाए हैं तो यहाँ पे जीरो बढ़ा लेंगे। अब बारह से भाग दीजिए तो बारह पच्चीस साठ, बारह छक बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, बारह बटे छियानवे, ठीक है। तो बारह बटे छियानवे अधिक हो जा रहा है तो बारह सत्ते चौरासी, यहाँ पे हम सात बार भाग देंगे। तो अब घटा दीजिए तो दस में से चार घटा कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा छः और ये जीरो आ जाएगा। अब चूंकि दशमलव हम लोग एक बार बढ़ा चुके हैं तो अब हम लोग अपने मन से एक जीरो बढ़ा सकते हैं, तो बारह पच्चे साठ हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आ गया जीरो, यानी कि इसका आंसर इतना आ जाएगा। यानी कि अगर हम दो पाँच सौ पच्चीस में बारह से भाग दें तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा तिरालीस दशमलव सात पाँच, तो ये हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। अब चलिए हम लोग तीसरा भाग देकर देखते हैं। तो तीसरा क्या है, चूँकि यहाँ पे पंद्रह बटे आठ था तो ये थोड़ा मैंने गलत उतार लिया था, इसको ऐसे बना लीजिए, ये हो जाएगा पच्चीस बटा सात, ठीक है। इस तरह लिखिए पच्चीस बटा सात, आपको सात से भाग देना है पच्चीस में, ठीक है। तो चलिए हम भाग देकर देखते हैं। तो सात से आपको भाग देना है पच्चीस में। अब सात का पहाड़ा पड़िए, सात तरीके इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, तो चार बार में अट्ठाईस हो जा रहा है, तो सात तारीख इक्कीस। अब घटा लीजिए तो पाँच में से एक घटा चार आ गया और ये कट जाएगा। अब उसके बाद से देखिए चूँकि यहाँ पे चार आ गया तो दशमलव यहाँ पे लगा लेते हैं और यहाँ पे जीरो बढ़ा लेते हैं। अब सात का पहाड़ा पढ़िए, सात छक बयालीस, सात पचे पैंतीस, तो पाँच बार जाएगा क्योंकि छः बार में बयालीस हज़ार है तो सात पचे ये हो गया पैंतीस। अब यहाँ पे देखिए दस में से पाँच घटा पाँच, तीन में से तीन घटेगा जीरो, क्योंकि यहाँ से हासिल लिया था ना। अब यहाँ देखिए पाँच हो गया, तो इसके आगे हम लोग अब जीरो बढ़ा सकते हैं क्योंकि दशमलव लग चुका है। अब फिर से सात का पड़ा पड़े तो सात सत्ते उनचास, ये उनचास आ गया। और पचास में से उनचास घटाएंगे तो एक आ जाएगा, तो यहाँ पे एक हमने लिख लिया। फिर एक जीरो बढ़ा सकते हैं, सात एकम सात, तो दस में से सात घटाएंगे कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। फिर हम एक जीरो बढ़ा सकते हैं, तीन बढ़ा दिया तो सात चौक अट्ठाईस, तो ये आ गया सात चौक अट्ठाईस। फिर से घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, ये दो आ जाएगा। यहाँ पे अब हम जीरो बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर भाग देते चले जाएं तो ये कभी कटेगा ही नहीं। यानी कि देखिए हमने इन दोनों में भाग दिया था तो शेषफल जीरो आ जा रहा था। यहाँ पर भी देख सकते हैं दूसरे वाले में भी शेषफल जीरो आ जा रहा है, लेकिन इसको आप भाग देंगे ना तो यहाँ पे जीरो नहीं आएगा, ये ऐसे भाग चला जाता है, ठीक है। तो इस तरह के सवाल में हम लोग क्या करते हैं, क्योंकि जब भी दशमलव के बाद कई सारा अंक आने लग जाए तो यहाँ पे केवल हम दशमलव के बाद दो या तीन अंक तक वही आंसर हम लोग बोल देते हैं। यानी कि पच्चीस बटे सात इसका आंसर हम लोग लिख सकते हैं तीन दशमलव पाँच सात, इतना भी आप लिख सकते हैं, केवल दो ही अंक तक तभी सही है। आप चाहें तो ये तीन अंक तक ले सकते हैं, तो पाँच सात एक, ठीक है। तो आप कोशिश यही करिएगा कि दशमलव के तीन अंक तक या फिर दो अंक तक वही आंसर रहता है, तो इतना इसका आंसर हो जाएगा। तो I hope आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।